नमस्कार स्वागत है आपका फिल्मी बीट में आपके साथ मैं हूँ दिपिका नयाल अनुश्का शर्मा की फिल्म जीरो जल्द ही रिलीस होने वाली है फिल्म को लेकर फैंस काफी एक्साइटेड हैं लेकिन फिल्म से जुड़ी एक बात सामने आई है बात दरसल ये है कि अनुश्का ने फिल्म में ठीक वैसी ही साड़ी पहनी है जैसी अपनी दिल्ली वाली पार्टी में पहनी थी जी हां शोशल मीडिया पर अनुश्का की एक तस्वीर वारल हो रही है आपको बताते कि वारल तस्वीर जीरो फिल्म की है जो जल्द ही रिलीस होने वाली है इस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि अनुष्का रेड बनार से साड़ी में नजर आ रही है अगर आप गौड से देखेंगे तो ये साड़ी ठीक वैसी ही है जैसी अनुष्का ने अपने दिल्ली वाली पार्टी में पहनी थी जी हाँ आज से ठीक एक साल पहले ऐसी ही साड़ी अनुष्का ने दिल्ली वाली पार्टी में पहनी थी वैसी ही साड़ी अनुष्का ने जीरो फिल्म में पहनी है जिसमें वो ब्रैडन लुक में नजर आ रही है तस्वीर को देखने से साफ है कि शादी का कोई सीन है जिसके लिए अनुष्का तयार हुई है इसमें कोई शक नहीं कि अनुष्का लाल साडी में गौर्चस दिखाई दे रही है आपको बता दी कि अनुष्का की दिल्ली वाली पार्टे की साडी की डिमांड तब जादा बढ़ गई थी जब उन्होंने इसे पहना था और इस बात का खुलासा खुद सब्यसाची मुखर्ची ने क्या था बेरहाल बात अगर अनुष्का के फिल्म जीरो की की जाए तो जीरो 21 दिसंबر को रिलीस होने वाली है जीरो का अनुष्का को बेसबरी से इनतगा है इस फिल्म में अनुष्का के साथ कटीना कैफ भी नज़र आएगी वही शारुख खान भी इस फिल्म में नज़र आएंगे जबकि बॉलिवुड के कई सितारे इस फिल्म में कैमियो करते हुए नज़र आएंगे जिन में श्री देवी और सल्मान खान का नाम भी शुमार है बेरहाल इंतजार तो जीरो का है क्योंकि अनुश्का के सासाज शारुख खान और कटीना कैफ भी इस फिल्म को लेकर काफी एक्साइटिड है इस फिल्म को लेकर उन्होंने काफी काम किया है फिल्म के अगर हम बात करें तो शारुख खान इसमें बौने व्यक्ति के किरदार में नजर आएंगे जबकि अनुश्का शर्मा आपको विल्चियर में दिखाई देगी वहीं कटीना कैफ इसमें एक्टरिस का किरदार निभा रही है वैसे ये तीनों इससे पहले जब तक है जान फर्म में नजर आ चुके है लंबे समय बाद ये तिकड़ी एक बार फिर जीरो के जरीए लोगों के सामने होगी खेर हमारे इस वीडियो में बस इतना ही लेकिन बाकी वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले